Subscribe to our channel and hit the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, Creo Parametric के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज Creo Parametric में नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। ओपन करते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो मेरा कमांड रहेगा वो drawing में hole table पे बेस्ड रहेगा। ठीक है, एक मॉडल को हम लोग यहाँ पे इंसर्ट करवा लेते हैं, एक जनरल व्यू लेते हैं यहाँ पे, फ्रंट व्यू, थोड़ा सा मूव कर लेते हैं इसको। ठीक है, और यहाँ table में आते हैं दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे hole table देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा दोस्तों। ठीक है, तो hole table एक्चुअली होता क्या दोस्तों, कोई भी आपका मॉडल जो यहाँ पे टू डी डायग्राम में डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है, आप जब फ्यूचर में डिजाइनिंग कीजिएगा तो उसमें hole होगा आपका दोस्तों। ठीक है, अब नॉर्मली मान लीजिए आप किसी पार्ट्स में अगर hole करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप उसको सीएनसी मशीन या कहीं किसी मशीन में, लेथ मशीन में लेके जाइएगा। ठीक है, अगर ऑटोमेटिक लेथ मशीन है तो वो जहाँ पे hole करना उसका hole का पोजीशन उसको पता होना चाहिए। मतलब अल्टीमेटली ये हुआ कि आप जो drawing शीट बनाइएगा उसमें hole का X कोऑर्डिनेट क्या है, Y कोऑर्डिनेट क्या है, उसको पता होना चाहिए, तब वो सीएनसी मशीन में फिट करेगा कि ये पोजीशन आप इस पर इतना hole कर लीजिए दोस्तों। ठीक है, तो वो मुझे hole का पोजीशन कैसे पता चलेगा दोस्तों। ठीक है, तो hole का पोजीशन करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो डायग्राम में आपको hole होना चाहिए। ठीक है, तो इस डायग्राम को हम ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। तो देखिए यहाँ पे ये वाला फेस है, देखिए यहाँ पे hole किया हुआ देख रहे हैं, यहाँ पे एक स्टैंडर्ड hole है यहाँ पे। ठीक है, और दूसरा जो है एक इस वाले फेस पे ये नॉर्मल hole है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे तो एक तो hole होना चाहिए, दूसरा कंडीशन ये है कि आपका X और Y कोऑर्डिनेट आपको डिफाइन होना चाहिए। ठीक है, तो इस स्क्रीन में हम लोग जो X और Y कोऑर्डिनेट डिफाइन करेंगे दोस्तों, उसमें ये ध्यान रखना है X और Y जो drawing शीट है उसके प्लेन में होना चाहिए। जैसे देखिए यहाँ पे X Y एक्सिस इधर है, X एक्सिस इधर है, ये इस प्लेन में है स्क्रीन के, तो ये वाला चलेगा कोऑर्डिनेट, लेकिन ये कोऑर्डिनेट नहीं चलेगा क्योंकि यहाँ पे X और Z कोऑर्डिनेट आ गया दोस्तों। ठीक है, तो ये दिक्कत है, तो ये कोऑर्डिनेट को हम रेफरेंस में ले सकते हैं। ठीक है, ये हो गया फर्स्ट कंडीशन। दूसरा कंडीशन ये हो गया कि इसका जो Z है इस स्क्रीन के परपेंडिकुलर होना चाहिए या नॉर्मल, तो ये वाला देखिए Z जो है इसके नॉर्मल है आपका। ठीक है, तीसरा आप जो hole जो create है यहाँ पे, ठीक है, hole का जो एक्सिस होगा और Z एक्सिस, ठीक है, दोनों आपका पैरेलल होना चाहिए। तो इसका परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में है एक्सिस और इसका परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में है एक्सिस, तो दोनों मतलब ठीक है, सर्टिफाइंग है। ठीक है, नॉर्मली एक, एक और हम व्यू लेते हैं सपोज, देखिए यहाँ पे इसको समझाने के लिए एक टॉप व्यू लेते हैं सपोज, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी ये होल जो है, ये वाला जो होल था वो यहाँ पे होल आ रहा है, लेकिन यहाँ पे आप होल को इंडिकेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका जो होल का एक्सिस है ये वाला है ऐसे ऐसे, ठीक है, स्क्रीन पे ही ऊपर आ जाएगा, लेकिन जो जेड एक्सिस है इस स्क्रीन के परपेंडिकुलर होना चाहिए, वो तो मैच नहीं करेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक्स वाई मैच कर रहा है और जेड जो है यहाँ पे परपेंडिकुलर है, लेकिन यहाँ पे ये मीट नहीं करेगा, ठीक है। तो उस क्राइटेरिया को आप फुलफिल यहाँ पे नहीं कर पाएंगे, ठीक है, लेकिन इसमें हो रहा है आपका। तो देखिए चलिए अब देखते हैं इसको कैसे हम लोग create करेंगे hole table. आप जस्ट टेबल में चल रही है, hole table पे क्लिक कीजिए, एक नया यहाँ पे बॉक्स खुलेगा, ठीक है। जस्ट कुछ नहीं करना है इसमें, यहाँ पे देखिए पैरामीटर्स डिफाइन है, जो आप टेबल बनाइएगा उसमें यहाँ पे होल का लेवल होगा, एक्स कोऑर्डिनेट, Y-coordinate और डाया होगा। अगर आपको यहाँ पे ऐड करना है तो यहाँ पे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं पैरामीटर्स या फीचर्स का नेम, ठीक है। ऊपर नीचे मूव करना है तो इसको सेलेक्ट करके मूव अप कर लेना है, मूव डाउन कर लेना है यहाँ से, अगर सीक्वेंस में अगर आपको लगता है कुछ चेंज करना है तो। विड्थ आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ कुछ नहीं करना, होल है, जस्ट create कीजिए। और यहाँ पे ये जो कोऑर्डिनेट सिस्टम ये वाला है, ये मेरा सेटिस्फाइड कर रहा है, तो इसको आप सेलेक्ट कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। देखिए तो सेलेक्ट किए, अब यहाँ पे लिखा रहा select top left corner of table, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जहाँ पे टेबल प्लेस करना है उसका लेफ्ट कॉर्नर को माउस का कर्सर ले जाके लेफ्ट क्लिक कीजिए। देखिए टेबल ऑटोमेटिक यहाँ प्लेस हो गया और नोमेनक्लेचर भी आ गया यहाँ पे। देखिए A one, A two, A three, B one, B two, B three. और इस एक्सिस के रिस्पेक्ट में देखिए ए टू जो है आपका नेगेटिव साइड है, तो देखिए यहाँ पे ए टू का नेगेटिव कोऑर्डिनेट आ गया है, ठीक है। और जो बोल्ट आपको जो डिजाइन किया हुआ है यहाँ एम एम करके यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है दोस्तों, ठीक है। ये वाला यहाँ पे क्लियर है। तो ये हो गया आपका इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, जब आपका बोल्ट बना हुआ था, ठीक है। अब इस फिगर में आइए दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो मेरा नॉर्मल होल है आपका, जो एक्सट्रूड करके जो मेरा होल बनता है, इसका भी मुझे पोजीशन देना है क्योंकि ये भी तो मुझे होल करना है ना। तो उस केस में दोस्तों क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे hole table को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे create पे क्लिक कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट सिस्टम सेटिस्फाइड कर रहा है उसका क्राइटेरिया को, इसको सेलेक्ट कीजिए। तो क्या लिखा रहा, नो आइटम फाउंड। क्यों लिखा रहा, क्योंकि आपका ये जो होल है ये वाला, ये तो क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर रहा क्योंकि ये इसका जो एक्सिस है स्क्रीन के पैरेलल हो गया, ठीक है, इसको परपेंडिकुलर चाहिए था। हाँ, ये वाला क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है, ये वाला जो होल है, एक ये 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 जितना भी इधर साइड में है, लेकिन क्योंकि ये होल है नहीं, नॉर्मल एक एक्सट्रूजन वाला पार्ट है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर नॉर्मल एक्सट्रूजन वाला पार्ट होगा दोस्तों, ठीक है, तो उस केस में कैसे हम डिफाइन करेंगे, तो जब भी आप ध्यान रखिए फिगर को जब हम एक्सट्रूड करते हैं तो उस केस में एक एक्सिस का फॉर्मेशन होता है उस सिलेंड्रिकल पार्ट में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Hole Table को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे datum axes को लेंगे, ठीक है। datum axes को लिए और create पे क्लिक करते हैं और इस कोऑर्डिनेट को सेलेक्ट करते हैं। अब लिखा रहा select top left corner of the table, यहाँ पे पुट कर दिए। तो देखिए यहाँ पे एक्सिस का नाम आ गया और X- और Y-coordinate जो इसके रिस्पेक्ट में था आपका कंप्लीट यहाँ पे एक टेबल फॉर्मेशन हो चुका है दोस्तों। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब इसको मान लीजिए कुछ एडिट करना है इसमें। देखिए ये वाला लास्ट वाला जो कॉलम होता है विड्थ इसको बढ़ाना है, तो क्या करते हैं फिर से Hole Table पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे सेटिंग्स में जाते हैं, इस टेबल को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। इसका विड्थ हम यहाँ पे बढ़ा देते हैं, ट्वेंटी कर लेते हैं और update table, ठीक है। फिर से चेंज कर लेते हैं यहाँ पे सेटिंग्स सेलेक्ट करते हैं, इसको कर लेते हैं फिफ्टीन, update table, ये हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो अपडेट अगर टेबल को करना होगा दोस्तों तो आप यहाँ से डायरेक्टली यहाँ से अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। Hole Table में जाइए यहाँ पे, और अगर कुछ यहाँ पे ऊपर नीचे करना है तो आप इसको यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। क्लियर है, कट कीजिए। तो यही जो आपका यहाँ पे था Hole Table का यहाँ दोस्तों कॉन्सेप्ट था। कोऑर्डिनेट को अगर आपको ड्रॉ करना है जिस भी व्यू में तो आप यहाँ ओपन कर लीजिए और सपोज यहाँ पे व्यू लेते हैं लेफ्ट व्यू, यहाँ पे तो होल है नहीं, सपोज टॉप व्यू लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये होल है, बैक व्यू लेते हैं सपोज ये है। अब यहाँ पे सपोज कोऑर्डिनेट को रेफरेंस करना है तो कुछ नहीं, यहाँ पे कोऑर्डिनेट सिस्टम को सेलेक्ट करेंगे और दो है यहाँ पे, एक ये कॉलम कंट्रोल प्रेस करके ये कॉलम, ठीक है। ओरिएंटेशन में जाइए तो फर्स्ट ये वाला हम ले लेंगे वाई एक्सिस, तो इसको कर लीजिए वाई, इधर वाला हम लोग एक्स कर लेते हैं और देखिए यहाँ पे जेड जो है इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन पे चला गया, जस्ट ओके कर लीजिए, ठीक है। तो ये ऐसे आपका कोऑर्डिनेट यहाँ पे शो करना पड़ेगा। बस व्यू को आप वहाँ पे ले आइए, प्लेस कर दीजिए, ठीक है, बॉटम व्यू करके, और तब कोऑर्डिनेट सिस्टम को आप यहाँ पे ड्रॉ कीजिए दोस्तों, तब आपका गलती होने का संभावना बहुत कम रहेगा, ठीक है। सेव कर लीजिए, इसको कट कर लीजिए। तो होप ये जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों यहाँ पे होम Hole Table का आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, और जो चैनल का ज्वाइन बटन है दोस्तों उसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है, ताकि आप हमारे चैनल से जुड़ सकें और मेंबरशिप आपको मिल जाए चैनल का, ठीक है। मेंबरशिप के फ़ायदे मैंने लास्ट वीडियो में दिखा दिए हैं, ठीक है। और चैनल को सपोर्ट करें दोस्तों, ज्वाइन बटन से हमारे चैनल को थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।